दोस्तों आज की इस वीडियो में हम comparison करेंगे Vivo T2 5G smartphone को Vivo T2 X 5G smartphone के साथ में और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों smartphone की display की तो आपको बता दू कि Vivo T2 के अंदर हमें 6.38 इंचिस की Full HD Plus AMOLED डिस्पले दी गई है जो कि 90 Hz के refresh rate को spot करती है और वहीं दूसरी तरफ Vivo T2 X के अंदर हमें 6.58 इंचिस की Full HD Plus IPS LCD डिस्पले दी गई है जो कि सिरफ 60 Hz के refresh rate को spot करती है यानि कि दोस्तों डिस्पले आपर भाई content watching के साथ से ना Vivo T2 smartphone की एकदम बढ़िया वाली है क्योंकि इस फोन में हमें AMOLED पैनल मिल रहा है भी अच्छी बात है लेकि ज़र आई T2 X को देखना चलो IPS LCD जो की average है दे दिया फोन के अंदर ठीक है लेकिन सिरफ 60 Hz का refresh rate यार बिल्कुल कोस्ट कटिंग करी है विवो ने ना इस फोन के अंदर में आपको सही बता रहा हूँ ओपरेटिंग सिस्टम के अगर हम बात करें तो दोनों फोन से यहां पर out of the box Android 13 के साथ में आते हैं जो की फंटे 13 पर based है दोस्तो फंटे 13 भाई आपको भर भर के बलोट फर धरूर से मिल जाएंगे उसका हम कुछ नहीं कर सकते चिपसेट की अगर हम बात करें तो वीवो टीटू के अंदर हमें स्नैब ड्रैगन 695 5G चिपसेट दिया गया है जो की 6 नानोमेटर टेकनोलजी पर based है वहीं दूसरी तरह वीवो टी टू एक्स के अंदर हमें डायमन सीटी 6020 5G चिपसेट दिया गया है जो की 7 नानोमेटर टेकनोलजी पर based है वैसे तो दोस्तो डे टू डे परफोर्मेंस के मामले में हाँ पर दोनों चिपसेट बढ़िया है लेकिन अगर हमें इन दोनों मेंसे किसी एक को चूज करना हो ना specially gaming के लिए तब आप यहाँ पर definitely वीवो टी टू की तरफ ही ज़रूर से जाईए क्योंकि इस फोन में हमें Snapdragon 695 दिया गया बढ़िया चिपसेट है gaming आपको माईदार वाली करवा देगा और दोस्तों अगर आप इन दोनों फोन में से किसी वाल को बाई करना चाहते है ना तो लिंक मैंने नीचे description में दे दिया है वहाँ से जाकर आप इने बाई कर सकते है और अब बारी आती है back camera setup की तो दोनों smartphone के back में में dual camera का setup दिया गया है और सबसे पहले हम बात करेंगे वीवो T2 की तो इस phone का mean camera 64MP का depth camera है 2MP का वहीं दूसरी तरफ वीवो T2X का mean camera 50MP का depth camera है 2MP का और दोस्तों mean camera यहाँ पर भाई वीवो T2 smartphone के एकदम बढ़िया है क्योंकि जो 64MP का camera है काफी अच्छी photos और videos आपकी click कर देगा लेकिन यार दोनों phones के अंदर जो हमें 2MP का depth camera दिया ना भाई सिरफ और सिरफ useless cameras का कोई फायदा नहीं है इसकी जगा पर यार कंपनी अल्टरावाइट क्यों नहीं दे रही मुझे यह नहीं समझ में आ रहा दोस्तों पता है क्यों नहीं दे रही क्योंकि उन्हें पैसे बचाने सिरफ इसलिए और video stabilization के अगर मैं बात करूँ तो Vivo T2 यहाँ पर OIS प्लस EIS टेकनोलजी को स्पोर्ट करता है वहीं दूसरी तरफ Vivo T2 X यहाँ पर सिरफ EIS टेकनोलजी को स्पोर्ट करता है इसलिए दोस्तों अगर आपको अच्छी stable video बनानी है न भाई तब आप यहाँ पर definitely Vivo T2 की तरफ ही जरूर से जाईए फ्रेंट के अगर हम बात करें तो Vivo T2 के फ्रेंट में में 16 Megapixel का Selfie Camera दिया गया है वहीं दूसरी तरफ T2 X के फ्रेंट में हमें सिरफ 8 Megapixel का Selfie Camera ही दिया गया है सिरफ 8 Megapixel का Selfie Camera इसलिए दोस्तों Selfie Lovers के भी साबसे यहाँ पर Vivo T2 स्मार्टफोन ही विनर है और Maximum Video Recording आप दोनों फोन्स के फ्रेंट और बैक कैमरा से 1080 पिक्सल तक ही कर सकते हैं और अब बारी आती है बैटरी डिपार्टमेंट की तो यहाँ पर Vivo T2 स्मार्टफोन 45 मेह की बैटरी के साथ में आता है जो कि 44 वोट की Fast Charging को स्पोर्ट करता है वहीं दूसरी तरफ T2X के अंदर हमें 5000 mmH की बड़ी बैटरी दी गई है जो कि सिरफ 18 वोट की Fast Charging को स्पोर्ट करती है दोस्तों सिरफ 18 वोट का स्पोर्ट हमें इस फोन में मिल रहा है भाई समझ पारे अब गेम के चल रही है इसलिए अगर आपको बड़ी बैटरी अला स्मार्ट फोन लेना है तब आप यहाँ पर T2X की तरफ जाईए लेकिन अगर आपको Fast Charging ज़्यादा चीह है न भाई तब आप यहाँ पर T2 की तरफ ही जरूर से जाईए नेटवर कनेक्टिविटी के अगर हम बात करें तो दोनो फोन्स यहाँ पर 5G कनेक्टिविटी के साथ में आते हैं जो कि 6 5G बैंड को स्पोर्ट करते हैं और 3.5 mm जैक और सिंगल स्पीकर हमें दोनो फोन्स के अंदर दिया गया है और अब लास्ट में हम बात करते हैं दोस्तोÓ दोनो स्मार्टफोन की प्रैजिंगी तो आपको बता दो कि Vivo T2 स्मार्टफोन के 8 228GB वेरियंट की प्रैजिंग है 21,000 पे वहीं दोसरी तरफ वीवर T2 X स्मार्टफोन की 8 2 28 GB वेरियंट की प्रैजिंग है 12,000 पे और अगर मैं आपर अपना पॉइंट फे दूना दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन के लिए तो और मेरे कोडिंग तो आपको ना T2X फोन ना बाय करके ना इसकी जगा पर आप एक जार पर एक्स्ट्रा पे करके रियल में नारजो 50 प्रो 5G स्मार्टफोन ले सकते हो भई वो स्मार्टफोन सही में काफी आदा बढ़िया है और वहीं दूसरी तरह दोस्तों वीवर T2 लेने के बज़ाए ना भई आप आईकू Z75G स्मार्टफोन ले सकते हो कम प्राइज में एकदम सेम स्पेसिफिकेशन आपको मिल रही है उस फोन के अंदर तो बस दोस्तों यही थे मेरे कुछ होनेस्ट अपीनेंस इन दोनों स्मार्टफोन के लिए खतम